नमोस्तु आचार्य श्री, सीमा जैन सुंदर विहार आपसे शंका कर रही हैं। काल द्रव्य स्पर्श रस गंध वर्ण से रहित है, षडगुण हानि वृद्धि रूप अगुरु लघु गुण से युक्त है, अमूर्तिक है और वर्तना लक्षण से युक्त है। तो ये षडगुण हानि वृद्धि और अगुरु लघु गुण क्या हैं, कृपया समझाएँ। नमोस्तु आचार्य श्री।
काल द्रव्य वर्तना गुण से सहित होता है। प्रत्येक द्रव्य जो है प्रति समय परिवर्तनशील हैं और उस परिवर्तनशील द्रव्य में कारण और निमित्त जो बनता है वो काल द्रव्य बनता है। काल द्रव्य पर द्रव्य में भी परिणमन में कारण बनता है और अपने द्रव्य में भी परिणमन में कारण बनता है, ऐसा उसका स्वभाव है। काल द्रव्य में षटगुण हानि वृद्धि, वैसे तो छहों द्रव्य जो हैं षटगुण हानि वृद्धि स्वरूप हुआ करती हैं। षटगुण हानि मतलब अविभागी प्रतिच्छेद, अविभागी प्रतिच्छेद होते हैं प्रत्येक द्रव्य के अपने, उनके गुणों के अपने अविभागी प्रतिच्छेद होते हैं। जैसे ज्ञान गुण, ज्ञान गुण के अपने अविभागी प्रतिच्छेद होते हैं। जैसे अभी अभी आपके मति ज्ञान के कितने अविभागी प्रतिच्छेद हैं, और जब आपको केवल ज्ञान की प्राप्ति हो जाएगी तो उसके कितने अनंत अविभागी प्रतिच्छेद हो जाएंगे, तो बढ़ जाएंगे। तो जानने की शक्ति जो है वो पूर्ण रूप से प्रकट हो जाती है केवल ज्ञान में होते ही। इसी प्रकार से काल द्रव्य के भी अपने जो षटगुण हानि वृद्धि रूप अविभागी प्रतिच्छेद होते हैं, संख्यात, असंख्यात, अनंत जो है भाग रूप, गुण रूप, वृद्धि रूप, हानि रूप, इस प्रकार से यह बहुत ही सूक्ष्म विषय, विषय है। वचन के अगोचर भी कहा जाता है, केवली गम्य कहा जाता है। केवली भगवान ही इस बात को जानते हैं किस किस प्रकार से छहों द्रव्यों में धर्म, अधर्म, आकाश, काल और जीव द्रव्य जो हैं इनमें षटगुण हानि वृद्धि होती रहती है। अगुरु लघु जो गुण हैं प्रत्येक द्रव्य में पाया जाता है। अपने स्वरूप की, अपने द्रव्य की कायमता को बनाए रखने के लिए अगुरु लघु नाम का गुण होता है। अगुरु लघु गुण क्या करता है, जैसे जीव में ज्ञान गुण है तो वो ज्ञान गुण को ज्ञान रूप ही रखता है, उसको दर्शन गुण नहीं होने देता है, दर्शन गुण को ज्ञान गुण नहीं होने देता है। ये काम किसका है? अगुरु लघु गुण का। तो अगुरु लघु गुण जो है प्रत्येक द्रव्य में है, काल द्रव्य में है, वो काल द्रव्य को धर्म अधर्म द्रव्य नहीं होने देता है, अधर्म द्रव्य को धर्म द्रव्य नहीं होने देता है। तो प्रत्येक द्रव्य में यह गुण पाया जाता है।
ऐसे ही काल द्रव्य में भी यह गुण पाया जाता है। जो काम अपना कार्य है, वर्तना आदि का कार्य है, प्रति समय परिवर्तन करने का जो कार्य है, वह कार्य को करने देता है, उसमें किसी प्रकार की बाधा नहीं होने देता है। इस प्रकार से काल द्रव्य जो है रूप, रस, गंध, वर्ण आदि से रहित होता है, अमूर्तिक होता है।
नमोस्तु आचार्य श्री। अरविंद कुमार फुसकेले आपसे शंका कर रहे हैं, गुरुदेव क्या किसी प्रयत्न से इस भव में पूर्व भव की स्मृति को पुनः ज्ञात किया जा सकता है? कृपया बताने की कृपा करें। नमोस्तु आचार्य श्री।
जाति स्मरण किसी भी प्रयत्न के द्वारा नहीं होती है, इस बात को ध्यान रखें। जाति स्मरण कैसे होती है? जो हमने पूर्व में देखा है, सुना है या कुछ किया है, वो चीज़ यदि हमारे सामने प्रकट हो जाती है और प्रकट हो जाने के बाद हमारे मति ज्ञानावरण कर्म का यदि क्षयोपशम रहा तो उसके वजह से वो चीज़ हमें याद आ सकती है, अरे यह वही है जिनको मैंने पूर्व में देखा था, पूर्व में सुना था, या मैं इनके साथ रहा, या ये वस्तु जो है मैंने उपयोग की है। तो इस प्रकार से जो पूर्व भाव में हमारे द्वारा जो कृत्य किया गया है वह चीज़ यदि हमारे सामने समक्ष आ जाती है और उसमें दो चीज़ की बड़ी आवश्यकता पड़ेगी, वह है वीर्यांतराय कर्म का क्षयोपशम और मति ज्ञानावरण कर्म का क्षयोपशम। ये दोनों चीज़ यदि हमारी अच्छी है और वह सामने वाली वस्तु मिलती है तो हमें जाति स्मरण हो सकता है। जाति स्मरण हो ही जाए ऐसा भी नहीं है कि ये मिलने के बाद जाति स्मरण हो ही जाए, हो सकता है पूर्व कर्म का हमारा अच्छा उदय हो तो जाति स्मरण हो जाए और हम जो है अच्छे मार्ग में लग सकें। और ये भी ध्यान रखना, जाति स्मरण जो है वो पांच इंद्रिय जीव को ही होता है, अन्य एक इंद्रिय दो इंद्रिय आदि जीवों को जाति स्मरण नहीं होता है। पांच इंद्रिय जीव को जो है जाति स्मरण हो सकता है, लेकिन कोई प्रयत्न कराए कि इसको तो हम याद दिला के ही रहेंगे, तो हम पूर्व भाव का याद दिला देंगे, कैसे याद नहीं करेगा, तो वो कितने भी प्रयत्न कर ले, जब तक उसके अंदर स्वयं की उपादान शक्ति पूर्वकृत कर्म अच्छा ना हो तब तक जाति स्मरण नहीं हो सकता।
नमोस्तु आचार्य श्री। नीरज जैन बेंगलोर आपसे शंका कर रहे हैं, गुरुदेव आकिंचन धर्म का प्रवेश किस गुणस्थान से होता है, कृपया बताएं। नमोस्तु आचार्य श्री।
आकिंचन धर्म दस धर्मों में एक धर्म का नाम है आकिंचन धर्म।
जहाँ कुछ भी अपने पास शेष ना रहे उसे आकिंचन धर्म कहते हैं। मतलब कि परमाणु मात्र भी परिग्रह जहाँ पर ना हो उसे आकिंचन धर्म कहते हैं। यह आकिंचन धर्म जो है मूल गुणों में तो आचार्यों के है और उत्तर गुणों में मुनियों के है। मुनि के उत्तर गुणों में दस धर्म आते हैं और भी बहुत सारे गुण आते हैं। तो आकिंचन धर्म जो है मुनि धर्म से जो है प्रवेश होता है। मुनि धर्म मतलब छठवें गुण स्थान से, छठवें गुण स्थान से आकिंचन धर्म जो है जीव में प्रवेश होता है, क्योंकि मुनि ही जो है बाह्य परिग्रह और अंतरंग परिग्रहों का त्याग करते हैं। बाह्य परिग्रह में दस प्रकार के जो परिग्रह हैं उनका त्याग करते हैं और अंतरंग में चौदह प्रकार के परिग्रह का त्याग करते हैं। यद्यपि पूर्ण त्याग तो ग्यारहवें गुण स्थान में ही होता है या बारहवें गुण स्थान में ही होता है, क्योंकि पूर्ण कसाय जो है उपशम रूप में या तो ग्यारहवें गुण स्थान में होती है या छह रूप में बारहवें गुण स्थान में होती है। तो पूर्ण आकिंचन तो ग्यारहवें बारहवें में ही हुआ करते हैं, लेकिन जो प्रवेश आपने पूछा है वह प्रवेश जो है मुनि धर्म से प्रारंभ हो जाता है। मुनि ही जो है पूर्ण रूप से त्याग कर पाते हैं, क्योंकि अणुव्रत भी जो है, अणुव्रती जो है वो पूर्ण रूप से त्याग नहीं कर पाता है, एक देश त्याग करता है। सकल देश त्याग परिग्रह का मुनि का होता है और अप्रत्याख्यान प्रत्याख्यान कषाय भी समाप्त हो जाती है। मात्र सुंजलन और नौ कषाय रूप जो परिग्रह है मुनिराज के कषाय रूप में रहती हैं और वो भी धीरे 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 जो है समाप्त कर देते हैं। इस प्रकार से अपन जान सकते हैं कि आकिंचन धर्म जो है मुनि धर्म से प्रारंभ अर्थात छठवें गुण स्थान से प्रारंभ हो जाता है, उसमें प्रवेश कर लेते हैं और पूर्ण जो है बारहवें गुण स्थान में प्रकट हो जाता है।
नमोस्तु आचार्य श्री। कल्पेश जैन बमौरी आपसे शंका कर रहे हैं, परिहार विशुद्धि चारित्र धारक मुनिराज को केवल ज्ञान क्यों नहीं होता? नमोस्तु आचार्य श्री।
परिहार विशुद्धि चारित्र, देखिए पांच प्रकार के चारित्र होते हैं, उसमें एक चारित्र है परिहार विशुद्धि। परिहार हो गया है जिनका हिंसा आदि के कार्य का और आत्मा में उत्पन्न हुई है विशुद्धि, ऐसे मुनिराज परिहार विशुद्धि मुनिराज कहलाते हैं। क्योंकि परिहार विशुद्धि जो चारित्र है वो प्रवृत्ति प्रधान है, निवृत्ति प्रधान नहीं है। अर्थात उसमें प्रवृत्ति पाई जाती है, चलते समय उनके द्वारा किसी प्रकार की हिंसा आदि ना हो, इस प्रकार की उनके अंदर विशुद्धि जागृत होती है। तो यह विकल्पात्मक है, प्रवृत्ति प्रधान है, इसलिए उस चारित्र के बल से केवल ज्ञान की प्राप्ति नहीं हुआ करती है।
सूक्ष्म क्रिया प्रतिपाती आदि जो चारित्र हैं, जो सांप्रायिक चारित्र है, उन आदि चारित्र के बल से या यथाख्यात चारित्र के बल से ही जो है केवल ज्ञान की प्राप्ति होती है। परिहार विशुद्धि जो चारित्र है उसके बल से जो है किसी को भी केवल ज्ञान की प्राप्ति नहीं होती है।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक थे।